नमस्कार, मैं ललित। तो आज किस्सों किस्सों में और हिस्सों हिस्सों में चर्चा करेंगे। बहुत सारे किस्से कहानियां मैं आपके लिए तलाश कर लेकर आया हूँ, लेकिन सबसे पहले थोड़ा मध्यकाल आपको लिए चलते हैं। गुजरात के एक मुग़ल शासक थे बहादुर शाह, उन्होंने हमला कर दिया मेवाड़ पर। उन्होंने हमला किया और मेवाड़ की चूंकि परिस्थितियां इस तरह की थीं कि जो राणा सांगा थे उनकी मृत्यु हो चुकी थी, रानी कर्णावती एक तरह से रीजेंट थीं, यानी वो उसको संभाल रही थीं और बेटा जो था वो अवयस्क था। तो जैसे ही बहादुर शाह ने हमला किया, रानी को मदद की ज़रूरत हुई, कर्णावती ने राखी भेजी हुमायूं के लिए और उसने मदद मांगी। उसने कहा कि उसे मदद चाहिए और बहादुर शाह से मुकाबला करने के लिए। हालांकि वो मदद उन्हें वक्त पर नहीं मिल पाई और बहादुर शाह ने मेवाड़ को जीता, चित्तौड़ हार गई रानी और फिर उन्होंने जौहर कर लिया, यानी चिता में खुद को जला लिया। हुमायूं तक जब ये खबर पहुंची तो थोड़ी देरी हो चुकी थी, वो युद्ध में बिजी था, लेकिन ऐसा माना जाता है कि राखी की लाज रखते हुए जो हुमायूं है उसने वापस मेवाड़ को, चित्तौड़ को जीता और फिर जो रानी कर्णावती और राणा सांगा के बेटे थे उन्हें वो साम्राज्य उसने सौंप दिया। ये मैंने आपको कहानी बताई रक्षाबंधन को लेकर। ये कहानी अक्सर आपने सुनी होगी और जानना भी आपको चाहिए और इसके भी तरह तरह के बातें अब कही जाती हैं, इसे लेकर भी ये एक किस्सा था। अगले किस्से की तरफ चलेंगे। रक्षाबंधन जब भी आता है एक तस्वीर अक्सर चर्चाओं में रहती है, वो तस्वीर इस वक्त आप देख भी रहे हैं। ये उनकी मुस्लिम, प्रधानमंत्री मोदी की मुस्लिम बहन कमर मोहसिन शेख, ये कहानी उनकी है। दरअसल जब जो प्रधानमंत्री मोदी हैं वो संघ के प्रचारक रहा करते थे। मूलतः मैं आपको बता दूं कि कमर मोहसिन शेख जो हैं वो पाकिस्तान में जन्मी, अहमदाबाद में उनकी शादी हुई, उनके जो पति हैं वो पेशे से पेंटर हैं। जब मोदी संघ प्रचारक रहा करते थे तब एक बार उन्होंने अपनी इच्छा जाहिर की कि वो राखी बांधना चाहती हैं और उसके बाद कई दशकों तक ये रिश्ता चला, हर बार ये खबरें आईं। कमर मोहसिन शेख पाकिस्तान से मूलतः ताल्लुक़ रखती हैं। इसके अलावा प्रधानमंत्री मोदी की अगुवाई में आपने देखा है कि बहुत सारी ट्रिपल तलाक जैसी सौगातें भी मिली और बहुत सारी जो मुस्लिम महिलाएं हैं वो उन्हें राखी भी भेजती हैं। वैसे प्रधानमंत्री मोदी गलत को कभी बर्दाश्त नहीं कर सकते। आपको याद होगा एक बार उन्होंने एक बात कही थी कि मैं जो Pragya Thakur हैं उन्हें कभी दिल से माफ़ नहीं कर पाऊंगा। अब सवाल यह है कि रक्षाबंधन का जिक्र हो रहा है, Pragya Thakur की बात क्यों आई? इसी के लिए अब आपको किस्सों के अगले पड़ाव पे लिए चलते हैं।
Pragya Thakur, ये नाम आपने सुना ही होगा, बहुत चर्चित नाम है। वो कभी फुटबॉल खेलती नज़र आती हैं, कभी क्रिकेट खेलती नज़र आती हैं। गोडसे को उन्होंने एक बार देशभक्त बता दिया था। इसी बात से प्रधानमंत्री इतने नाराज़ हुई हुए थे कि उन्होंने कहा था कि मैं कभी Pragya Thakur को दिल से माफ़ नहीं कर पाऊंगा। खैर, माफियों के सिलसिले हैं, उस पर हमें नहीं जाना। Pragya Thakur इस तरह से आपको नज़र आएंगी। अगर उनके विवादों का ट्रैक रिकॉर्ड देखेंगे तो वो बहुत लंबा हो जाएगा, उसके लिए हमें किसी और जगह फिर से एक बार विस्तार से चर्चा करनी पड़ेगी। Pragya Thakur अभी चर्चाओं में क्यों हैं वो हम आपको बताने जा रहे हैं। Pragya Thakur इस वजह से चर्चा में, उनका एक ट्वीट है, वो ट्वीट आपको बहुत ध्यान से सुनना चाहिए। ट्वीट करते हुए वो कह रही हैं कि मेरा हर हिन्दू से आह्वान है कि वो अपनी दुकान, अपने अपने प्रतिष्ठान पर नाम अवश्य लिखे। अब जो नाम लिखेगा वही हिन्दू है और जो नाम ना लिखे वो हिन्दू नहीं है। वो ऐसा नहीं कह रही हैं कि वो किसी और के बारे में बोल रही हैं, वो किसी और मजहब के बारे में बोल रही हैं, लेकिन वो ये बता दे रही हैं कि आप अपने नाम लिखिए क्योंकि आपको ये अधिकार मिला हुआ है। बयान पर बयान आना था और ये होता है। इसके बाद फिर bjp bjp, कांग्रेस कांग्रेस का खेल शुरू हुआ। इसे लेकर कांग्रेस ने पलटवार भी किया। जो प्रवक्ता हैं अभिनव बरौलिया, वो कह रहे हैं कि क्या Pragya Thakur सुप्रीम कोर्ट से ऊपर हो चुकी हैं। दरअसल सुप्रीम कोर्ट का ये आदेश आया था। नाम को लेकर तो आप देख ही रहे हैं आजकल नाम लिखना कितना ज़रूरी हो गया है। सामान क्या मिल रहा है वो मैटर नहीं करता, मैटर ये करता है कि नाम किसका लिखा हुआ है, कितना ये ज़रूरी हो चला है, ये आपने पूरा देखा है। Pragya Thakur ना पहली हैं और ये यकीन से मैं कह सकता हूं कि Pragya Thakur ना आखिरी होंगी। थोड़ा सा और पीछे आपको लिए चलते हैं। इससे पहले भाजपा के वरिष्ठतम नेता वरिष्ठतम नेता रघुनंदन शर्मा ये कह रहे हैं कि लाडली लक्ष्मी जो योजना है तो उसमें जो राखी के लिए मिलना है या जो मुख्यमंत्री पैसे डाल रहे हैं, जो सौगात दे रहे हैं, वो गैर हिंदुओं को ना मिले क्योंकि वो त्यौहार नहीं मनाते हैं, वो अपमान करते हैं। वो बयान मैं आपको सुनवाऊंगा, आ, वो बयान आप पहले सुन लीजिए।
कि जो रक्षाबंधन त्योहार में विश्वास करते हैं, जो रक्षाबंधन त्योहार मनाते हैं, जो इस हिंदू त्योहार को स्वीकार करते हैं, राशि का लाभ उनको ही मिलना चाहिए। जो इस त्योहार को स्वीकार ही नहीं करते, जो इस त्योहार को मानते नहीं, जो ये त्योहार का उपयोग अपने भाईचारे में करते नहीं हैं, अपने रिश्तों में इसका उपयोग नहीं करते हैं, उनके लिए इस बढ़ी हुई राशि का कोई औचित्य नहीं है।
रघुनंदन शर्मा का ये बयान आया, फिर वही खेल शुरू हुआ, bjp bjp, कांग्रेस कांग्रेस, बयान पर बयान आने के सिलसिले चलते रहते हैं। कांग्रेस ने क्या कुछ कहा, फिर bjp ने क्या कुछ कहा, वो भी सुन लीजिए।
देखिए, विभाजनकारी मानसिकता रघुनंदन शर्मा जी की नहीं है, बल्कि आरएसएस और भारतीय जनता पार्टी की है, जो विभाजनकारी सोच रखते हैं, जो ऐसी प्रदूषित मानसिकता के साथ विचारधारा को लेकर आगे बढ़ते हैं। रक्षाबंधन एक ऐसा त्योहार है, मैं मुस्लिम धर्म से आता हूँ, मेरी बहनें भी कई सारे ऐसे हमारे परिवार से जुड़े हुए हिंदू परिवार से आने वाले लोग हैं जिनको राखी बांधती हैं, तो किसी एक को देंगे या किसी को नहीं देंगे, ये शायद मुख्यमंत्री के लिए भी एक अपमानजनक बात होती है और मुख्यमंत्री किसी धर्म से नहीं होता, मुख्यमंत्री का धर्म सबका धर्म होता है।
तो बड़े हैरत की बात है, सावन की शुरुआत हुई है, अभी त्योहारी सीजन शुरू हो जाएगा, लेकिन पहले रघुनंदन शर्मा का बयान आ गया, फिर प्रज्ञा का बयान आया, गाहे बगाहे इस तरह के बयान आते रहते हैं। वजह क्या हो सकती है इसकी? दरअसल क्रोनोलॉजी क्या है? आपने इससे पहले देखा है कि नाम को लेकर कितना ज़्यादा रायता फैल चुका है। जिन कानून व्यवस्था जिन पुलिस वालों को संभालनी चाहिए, उत्तर प्रदेश जैसे प्रदेश की कानून व्यवस्था, वो Name Plate चिपकाते हुए नजर आ रहे थे। बाद में हालांकि सुप्रीम कोर्ट की तगड़ी फटकार लगी और उसके बाद ये जो Name Plate लगाने की अनिवार्यता थी वो ख़त्म कर दी गई, लेकिन रायता इन सब के बीच ज़बरदस्त फैला। गाहे बगाहे यूपी में कुछ होता है तो उसका इफेक्ट madhya pradesh में ज़रूर आ जाता है। कभी-कभी madhya pradesh के इफेक्ट भी उत्तर प्रदेश चले जाते हैं, ऐसी बात ही नहीं, गाड़ी वाड़ी पलटने के सिलसिले अपने आप बहुत हैं। तो आम वाले, जाम वाले, रोटी वाले, पान वाले, क्या उन सब की जाति, मजहब ये सब डालना बहुत ज़रूरी हो गया था, नाम डालना बहुत ज़रूरी हो गया था। अब हर किसी से तब ये पूछा जा रहा था कि बता तेरा नाम क्या है। इन सब के बीच सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि ऐसा करने की जरूरत है नहीं। वापस प्रज्ञा Pragya Thakur पर आते हैं, ये बयान देने की जरूरत पड़ी क्यों? आप समझिए, सावन की शुरुआत हुई है, रक्षाबंधन आएगा, रक्षाबंधन के बाद त्योहारों के सिलसिले शुरू हो जाएंगे, गणपति जी आएंगे, इसके बाद दीपावली आ जाएगी, ब्याह शादी का सीजन शुरू हो जाएगा। एक बहुत बड़ा तबका है, उसमें कोई भी हो सकता है, उसमें राम हो सकता है, उसमें रहीम हो सकता है। ये जो बड़ा तबका है ये इसी सीजन में कमाता है, आ, इसी सीज़न में वो अपनी कमाई करके रखता है। रेहड़ी वाले हैं, पान ठेले वाले हैं, छोटे-छोटे ठेले लगाने वाले हैं, छोटी-छोटी दुकान लगाने वाले हैं, फुटपाथ लगाने वाले हैं, हाट बाजार में बैठने वाले हैं। मैं फिर दोहरा रहा हूँ, उसमें कोई भी हो सकता है, राम हो सकता है, रहीम हो सकता है, जैकब हो सकता है, जंग सिंह हो सकता है, कोई भी उसमें हो सकता है। सवाल ये है कि ये सवाल इसी सीजन में उठाए क्यों जाते हैं, ये नाम की जरूरत पड़ क्यों जाती है? सवाल कुछ और भी जरूर है। रहीम की बनाई राखी राम के हाथ में सस्ती है, लेकिन अगर नाम लिखना है तो कुछ और नाम भी लिखने चाहिए। मसलन ये मैंने सवाल आपके लिए तैयार किए हैं कि राखी किसने बनाई, राखी का धागा किसने बनाया, धागे के लिए कपास किसने उगाया, कपास को खेत से फैक्ट्री तक कौन लाया, फैक्ट्री में किस किसने इसे हाथ लगाया, पैकिंग किसने की। बात अगर मिठाई की कर ली जाए, मिठाई की दुकान पर लिखना चाहिए दुकानदार कौन है, हलवाई कौन है, सामान कौन लेकर आया था, पैकेजिंग किसने की, दुकान तक किसने पहुंचाया, डिस्ट्रीब्यूटर कौन था। ये सवाल भी होने चाहिए। अगर हम सिर्फ ये देख रहे हैं कि नाम किसका लिखा हुआ है, आप समोसे पर भी कॉपीराइट नहीं कर सकते, वो भी ईरान से जन्म लेते हुए अफगानिस्तान के रास्ते आया था। गुलाब जामुन का जब जिक्र किया जाता है तो शाहजहां का रिकॉर्ड, ट्रैक रिकॉर्ड निकलकर सामने आता है। तो सवाल यह है कि इसकी जरूरत पड़ती क्यों है, नाम के ये विवाद क्यों उठाए जाते हैं, नाम को लेकर ये बातें कही क्यों जाती हैं। और मैं फिर कह रहा हूं कि ना Pragya Thakur पहली हैं और ना वो आखिरी हैं, ये सिलसिले अभी चलते रहेंगे। इन सब के बीच मस्त रहिए, बहुत बेहतरीन तरीके से त्योहार मनाइए और इस नाम पर बिल्कुल मत जाइए। बहुत सारी शुभकामनाओं के साथ नमस्कार।